पंचांग के अनुसार फागुन माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को होलिका दहन होता है और उसके अगले दिन चैत्र माह की प्रतिपदा के दिन होली खेली जाती है। वहीं होली से आठ दिन पहले होलाष्टक लग जाते हैं। फिर होलिका दहन के साथ होलाष्टक समापन होता है। मान्यता है कि होलाष्टक के आठ दिनों में कोई भी शुभ कार्य नहीं किए जाते। यदि कोई इन दिनों में शुभ कार्य करता है तो उसे मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए इस दौरान किसी भी तरह के शुभ और मांगलिक कार्य करने से बचना चाहिए। तो आइए जानते हैं साल 2023 में होलाष्टक कब शुरू हो रहे हैं और इन आठ दिनों में कौन-कौन से काम नहीं करने चाहिए। इस साल 7 मार्च 2023 को होलिका दहन किया जाएगा और 8 मार्च को होली खेली जाएगी। होली के आठ दिन पहले होलाष्टक लग जाते, इसलिए इस साल 28 फरवरी से होलाष्टक शुरू हो जा रहे हैं, जो कि 7 मार्च तक रहेंगे। पंचांग के अनुसार इस साल फागुन मास की पूर्णिमा तिथि 6 मार्च 2023 की शाम को चार बजकर सत्रह मिनट पर प्रारंभ हो रही है और अगले दिन 7 मार्च 2023 की शाम छः बजकर नौ मिनट तक रहेगी। इसी दिन होलिका दहन भी किया जाएगा और 8 मार्च को होली खेली जाएगी। होलाष्टक में क्यों नहीं किए जाते शुभ काम? कहा जाता है कि एक बार प्रेम के देवता कहे जाने वाले कामदेव ने भगवान शिव की तपस्या भंग कर दी। इससे रुष्ट होकर शिव जी ने कामदेव को फागुन की अष्टमी के तिथि के दिन ही भस्म कर दिया था। इसके बाद कामदेव की पत्नी रति ने शिव जी की आराधना की
और कामदेव को पुनर्जीवित करने की प्रार्थना की, जिसके बाद शिव जी ने रति की प्रार्थना स्वीकार कर ली। महादेव के इस निर्णय के बाद जनसाधारण ने हर्षोल्लास मनाया और होलाष्टक का अंत होलिका दहन के दिन हो गया। यही वजह है कि ये आठ दिन शुभ कार्यों के लिए वर्जित माने जाते हैं। होलाष्टक में कभी भी विवाह, मुंडन, नामकरण, सगाई समेत सोलह संस्कार नहीं करने चाहिए। इस समय नए मकान, वाहन, प्लॉट, दूसरे प्रॉपर्टी की खरीदारी से भी बचना चाहिए। होलाष्टक के समय कोई भी यज्ञ हवन कार्यक्रम नहीं करना चाहिए। इस दौरान नौकरी परिवर्तन से भी बचना चाहिए। यदि कोई नई नौकरी ज्वाइन करनी है तो उसे होलाष्टक के पहले या बाद में करें। होलाष्टक के समय कोई भी नया बिजनेस शुरू करने से बचना चाहिए। बिजनेस की शुरुआत के लिए ये समय अच्छा नहीं माना जाता है। होलाष्टक में कोई धातु जैसे सोना चांदी नहीं खरीदना चाहिए। होलाष्टक के आठ दिनों में किसी भी प्रकार का नया वाहन खरीदना भी अशुभ होता है।
आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक they दें और अगर मेरे चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जय श्री कृष्ण।